Good morning to everyone. So आज हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है advantage of foreign direct investment और disadvantage of foreign direct investment, इन दोनों टॉपिक को हम इस वीडियो के अंदर क्लियर करेंगे, पॉइंट को पूरा करेंगे और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, foreign direct investment in retail, वो क्या है, दो तरह से होती है। सबसे पहले हम Advantage के बारे में बात करते हैं। आपको फिगर जो चार्ट है वो नजर आ रहा होगा, Advantage क्या है, पॉजिटिव पॉइंट्स क्या है, बेनिफिट क्या है हमारे India के लिए Foreign Direct Investment। सबसे पहले क्या बात है, inflow of the fund, inflow होना fund का। Inflow का मतलब पता है आपको कि कोई चीज़ हमारे पास क्या है, आ रही है। Fund का मतलब क्या होता है, कोई पैसे का सोर्स, वो किसी भी तरह से हो सकता है। तो क्या है, बाहर वाली कंपनी के द्वारा अपनी कंट्री के अंदर पैसा लगाना, जिसके कारण क्या है, foreign exchange का जो सिस्टम है, foreign exchange क्या है जनरली डन हो जाता है, जिसके थ्रू क्या है, हम फॉरेन के साथ क्या है लेन देन, इंपोर्ट एक्सपोर्ट की सर्विस क्या है डन कर सकते हैं, जिससे क्या है हमारी कंट्री के अंदर भी क्या है एम्प्लॉयमेंट क्या है बढ़ जाएगा, क्योंकि बाहर वाली कंट्री के द्वारा क्या है हमारी कंट्री के अंदर कोई भी कंपनी सेटअप करके वो पैसा लगा रही है हमारी कंट्री के अंदर, तो क्या है लोगों के अंदर क्या है एम्प्लॉयमेंट की जो सर्विस है, रोजगार जो प्रोवाइड करती है, वो भी एक फ़ायदा हो सकता है। इसमें वैसे दे नहीं रखा है पॉइंट, ये वो इनफ्लो के अंदर ही मैं आपको उसको बता रही हूँ, जिसके कारण क्या foreign exchange हो जाता है। और जो host कंपनी होती है, host कंपनी वो कंपनी होती है जिसके अंदर क्या है, जिस कंट्री के, जिस स्टेट के अंदर, जिस शहर के अंदर क्या है वो कंपनी ऑपरेट हो रही है, जिस शहर के अंदर वो कंपनी चल रही है, जिसके अंदर फॉरेन के द्वारा किसी पर्सन ने क्या है इन्वेस्ट कर रखा है, पैसा लगा रखा है, मीन्स वो, वो शहर जिसे, जिसके अंदर वो कंपनी चल रही है, जिसके अंदर वो कंपनी क्या है ग्रो अप कर रही है डे टू डे, उसे बोलते हैं host country. Next point आ जाता है High Technology. High Technology की अगर बात करूँ क्या है कि जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी क्या है यूज़ की जाती है एक host country के अंदर, जिसके अंदर वो काम चल रहा है, क्योंकि जो डिफरेंट डिफरेंट जो कंट्रीज है यूज़ करती है हाई बिग sector के अकॉर्डिंग High Technology का यूज़ करती है। आपको ही पता है, अगर मैं आपको अमेरिका की बात करूँ, अमेरिका एक पूरा डेवलप्ड, डेवलप्ड कंट्री है, जिसके अंदर क्या है बिग साइज की जो कंपनियां शुरू की जाती है और बिग साइज की क्या है हाई क्वालिटी की क्या है टेक्निक यूज़ की जाती है, जिसके कारण क्या है अच्छा प्रोडक्शन हो, लो कॉस्ट आए और लोगों को व्यवसाय भी अच्छा मिल जाए और उनकी नॉलेज इंक्रीज हो जाए। तो High Technology का भी हमें बेनिफिट मिल जाता है, हमें उसके बारे में नॉलेज मिल जाती है कि कैसे उसको ऑपरेट करना है, कैसे उसे चलाना है। थर्ड पॉइंट कहते हैं कि new market and market channel. New market का मतलब ये है कि अगर पहले उस एरिया के अंदर पहले कुछ भी नहीं था, मान लो कि मुंबई के अंदर मैं किसी भी एरिया की अगर बात करूं, पहले उस एरिया में किसी भी तरह की क्या है इंडस्ट्री सेटअप नहीं थी, बट Foreign Direct Exchange होने के कारण, Foreign Direct Investment होने के कारण उस एरिया के अंदर क्या है कंपनी बन गई है, तो new market सेट हो गई है। नए नए तरह की क्या है प्रोडक्शन होंगे, वहाँ पे लोग आएंगे भी जाएंगे भी, तो क्या है एक तरह का नया मार्केट सेटअप हो गया। जैसे कि आपको अगर मैं बताऊँ, आप अपने घर बनाते हो, घर बनाने के नीचे क्या है दुकानें निकाल देते हो, वो क्या है एक नई मार्केट सेटअप हो जाती है। इसी तरह से for, uh, Foreign Direct Investment के थ्रू भी क्या है एक नई मार्केट सेटअप हो जाती है, मार्केट चैनल बन जाता है, जिसके थ्रू क्या है आप अपनी कंपनी के प्रोडक्ट को, अपनी कंपनी के जो, जो भी सामान है उसको क्या है चैनलाइज करते हैं, उन्हें मोबिलाइज करते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है Foreign Direct Investment क्या करते हैं, एक dual benefit है। Dual benefit मतलब कि इसका डबल बेनिफिट है किस किस चीज़ का। एक तो क्या है एक नया मार्केट सेटअप करती है, प्रिवेंट कंपनीज Parent company, sorry parent company, mistake is our part of life, so continue करते हैं। पेरेंट्स कंपनीज होती है and also give a new market, जो पहले से ही जो बनी हुई कंपनी है उन्हें क्या एक नया मार्केट का रूप देती है and the marketing channel to be the host country companies. Marketing channel provide करती है कि किस किस तरह के प्रोडक्ट हम अवेलेबल कर रहे हैं उस host country के अंदर जहां पर वो कंपनी चल रही है, जहां पे वो पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की अगर बात करूं, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन ये होता है कि नॉर्मल सी बात, अगर जिस एरिया के अंदर पहले क्या है कोई भी कंपनी सेटअप नहीं थी और उस एरिया के अंदर सेटअप हो गई है तो क्या है वहां के लोगों को क्या है व्यवसाय मिल जाएगा, वहां के लोग क्या है काम करने में लग जाएंगे। तो क्या है Foreign Direct Investment क्या करती है, एक एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का भी काम करती है उस host country के अंदर जहां पे क्या है वो कंपनी चल रही है, जहां पे वो पैसा इन्वेस्ट की, किया गया है। और वहां पे क्या है स्किल और अनस्किल लेबर को क्या है जिस भी तरह से कंपनी की यूज है, जिस भी तरह का अगर क्या है दिहाड़ी मजदूरी का काम है तो हम क्या करेंगे अनस्किल पर्सन को भी ले सकते हैं, क्योंकि दिहाड़ी मजदूरी कोई भी कर सकता है, पर स्किल पर्सन क्या है Technology का यूज कर सकता है और अपनी स्किल को इंक्रीज कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट आ जाता है कैपिटल फॉर्मेशन। कैपिटल फॉर्मेशन का पॉइंट अगर बात करें तो क्या है पैसे का बनने को बात कहा गया है। अब देखिए एक तरह से आपको बताया जैसे कि अब ये एक फर्म है, उसको पैसे की जरूरत है तो बाहर से पैसा आ रहा है और वो पैसा क्या है हमारे country के अंदर डिपॉजिट हुआ है। अगर वो क्या है मान लो कि हमारा ट्वेंटी टू हंड्रेड करोड़ क्या है मनी आई बाहर से, हमें केवल क्या है one hundred eighty four thousand eighty four hundred की क्या है वन हंड्रेड एटी फोर करोड़ की क्या है यूज थी, बाकी के बचे क्या है सिक्सटीन करोड़ रुपए क्या है वो क्या है हम डिपॉजिट कर देंगे या फिर किसी बैंक में इन्वेस्ट कर देंगे और वो पैसा कोई और कंपनी ले लेगी जिसको वो नीड है। क्या है किसी को कहीं सरप्लस होता है, कहीं क्या है शॉर्टेज होती है। सरप्लस क्या पैसा क्या है काम आ जाता है कहाँ शॉर्टेज के टाइम पे। या पहले से कंसेप्ट पढ़ते आ रहे हैं कि जहाँ पैसे की ज़्यादा हाई जहाँ पे यूज ना होता वो पैसा कहाँ है हम सेविंग कर देते हैं और वही पैसा किसी और की जरूरत होती है तो वो क्या है पैसा निकाल देता है, जिसके कारण क्या है पैसे सर्कुलेट होने के कारण कैपिटल फॉर्मेशन होते हैं, पैसे बन जाते हैं। पैसे ऐसे ही बनते हैं, इंटरेस्ट के थ्रू बन जाते हैं या फिर कैसे किसी और मेथड से। अगर मैं उसको आपको डीपली समझाऊं तो इसका एक एग्जांपल लेती हूँ। जैसे मान लो कि मैं मिस्टर ए को, मैं मिस्टर ए ऐसा पर्सन है जिसके पास क्या है एक्सेस अमाउंट में पैसा पड़ा, उसने क्या किया बैंक के अंदर वो पैसा क्या है दस करोड़ रुपए क्या है जमा करवा दिए, ठीक है, वो दस करोड़ रुपए जमा करवा दिए, परंतु एक ऐसी कंपनी है जिसे क्या है पैसे की जरूरत है, पैसे की बहुत ज्यादा जरूरत है, वो क्या करेगी बैंक से क्या लेगी लोन लेगी, ये बैंक है, ठीक है, बैंक से क्या लेगी ये जो ए एंड बी कंपनी है वो बैंक से क्या लेगी लोन लेगी, जिसके कारण क्या है बैंक से पैसा क्या है निकल कर कहाँ आएगा इसके पास आएगा। अब इसने डिपॉजिट करवाया है, डिपॉजिट करने पर भी क्या है हमें इंटरेस्ट मिलता है, जो विड्रॉल करवाएगा जो लोन लेगा उसे भी क्या है इंटरेस्ट उसे चुकाना पड़ेगा, ठीक है। और आपको ही पता है जो रेट ऑफ रिटर्न होती है नॉर्मल इन्वेस्टमेंट की वो क्या है लो होती है as compare to rate of loan के कंपैरिजन में। तो यहाँ पे जो दस करोड़ रुपए है वो क्या है वापस अगर इसके पास से यहाँ आएगा बैंक के पास तो दस करोड़ कुछ एक लाख के अंदर आएगा, ठीक है। अगर ये इसकी बात करें तो क्या है एग्जाम्पल नॉर्मल सा लेती हूँ, दस करोड़ अगर दस लाख रुपए इसको वापस देने पड़ गए तो बैंक अगर इसको देगा तो दस करोड़ छह लाख रुपए इसको देगा, तो बाकी के चार लाख रुपए क्या है बैंक का क्या बन गया कैपिटल बन गई, वो क्या है कैपिटल फॉर्मेशन का ही काम करेगी, ठीक है। अगर सिक्स पॉइंट की बात करूं तो क्या है इंक्रीज द टैक्स रिवेन्यू। आपको ही पता है कि जो India की जो सबसे मोस्ट गवर्नमेंट इनकम क्या है, टैक्स का है, जिससे ज़्यादा क्या है, सबसे ज़्यादा क्या है, टैक्स से ही क्या है सरकार की क्या है इनकम बनती है। जिस भी government, the government of the host country, जो गवर्नमेंट है हमारी host country की, मान लो कि host country हमारी India है, India की जो गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, एक उस, इसका एक क्या एक बेनिफिट बन जाएगा, क्योंकि कोई भी बिजनेस अगर उस host country के अंदर क्या है ऑपरेट करेगा तो उस ऑपरेट करने से बिजनेस को अगर वो ऑपरेट कर रहा है और बिजनेस से ऑपरेट करने से क्या होगी, इनकम भी जनरेट होगी। इनकम के ऊपर क्या करना पड़ेगा, हमें टैक्स पे करना पड़ेगा, जिसके कारण क्या है गवर्नमेंट की क्या है रिवेन्यू जनरेट हो जाती है, क्या है बेनिफिट जनरेट हो जाती है, इनकम जनरेट हो जाती है। हाई क्वालिटी प्रोडक्ट, अब बात करते हैं हाई कंपटीशन के अंदर हाई क्वालिटी तो प्रोडक्ट देना ही पड़ेगा। नॉर्मल सी बात है कि जब भी हम Foreign Direct Investment की अगर बात कर रहे हैं तो क्या है कंपिटिटिव कंपटीशन जो होता है host country के अंदर, India के अंदर काफ़ी सारे, अब देखो अगर मैं शूज़ के बारे में अगर बात करूँ तो एडिडास है, नाइकी है, स्पोर्ट्स वियर है, ली कोपरा है, वुड लेदर के जो शूज़ है, इतने सारी कंपनीज क्या है कंपटीशन में चल रही है। तो हाई क्वालिटी अच्छी क्वालिटी तो देंगे ही ना, और इसी के साथ साथ क्या है सस्ते रेट में जो देगी, हर अच्छी क्वालिटी देगी, वो क्या है ज़्यादा उसकी तरफ अट्रैक्टिव होंगे और उसकी ज़्यादा सेल इंक्रीज होगी, जिसके कारण क्या है हमारी ओवरऑल कंट्री क्या है थोड़ी ग्रोथ होगी, उसका इकोनॉमिकल डेवलपमेंट होगा। ये तो हो गया हमारे Advantage. अब बात करते हैं हमारे Disadvantage के बारे में। नॉर्मल सी बात है जब कोई दूसरी कंपनी, दूसरी कंट्री अपनी कंट्री के अंदर पैसा इन्वेस्ट करती है 51% से ज़्यादा, मैंने पहले ही बताया था Foreign Direct Investment होता क्या है, अगर कोई 51% से ज़्यादा इन्वेस्ट कर देती है तो क्या उसमें काफ़ी सारे राइट मिल जाते हैं उन फॉरेन कंपनी को हमारी कंपनी से, हमारे कंट्री से। तो क्या है फॉरेन कंट्री क्या करेगी, 51% से ज़्यादा क्या है फंड उसके अंदर हमारी कंट्री के अंदर इन्वेस्ट कर देती है, तो क्या उसे क्या क्या राइट मिलेंगे। पहली बात तो उसे पूरा कंट्रोल हो जाएगा, जितने भी डिसीजन होंगे, जितने भी क्या है मैनेजिंग प्रोसेस होगी, जितने भी क्या है उसे गतिविधियां करनी होगी, वो क्या है फॉरेन के लोग ही कर सकते हैं, इंडियन के लोग कोई भी नहीं कर सकता। इसलिए कहते हैं कि Foreign Direct Investments के कारण क्या है मैनेजमेंट जो होता है पूरा का पूरा क्या है विदेशी लोगों के हाथों में आ जाता है, जिसके कारण क्या है डोमेस्टिक कंपनियां होती है वो क्या होती है एक तरह से पूरी तरह से दूसरे जो फॉरेन विदेशी लोगों के हाथ में आ जाती है। अगला पॉइंट आ जाता है कि harmful to the domestic industry. तो डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए भी क्या है बहुत तरह से एक हानि का कारण पॉइंट है। क्यों क्यों है, क्योंकि जो फॉरेन कंट्रीज होती है वो क्या है लेटेस्ट टेक्निक का यूज़ करते हैं और अच्छा प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं, सस्ते में प्रोवाइड करते हैं। परंतु जो आज जो डोमेस्टिक लेवल की कंट्रीज होती है उनके पास क्या इकोनॉमिक स्केल नहीं होता, जिसके कारण वो क्या है सस्ते साधन सस्ता तो प्रोवाइड करते हैं पर अच्छी क्वालिटी नहीं प्रोवाइड कर सकती। तो इस टफ कंपटीशन के अंदर सर्वाइव करना हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज का बहुत ही मुश्किल काम है। तो इसलिए बात कहते हैं कि जो आउटसाइड मैनेजमेंट और कंट्रोल होने के कारण, ज़्यादा से ज़्यादा फंड होने के कारण क्या है Foreign Direct Investment का उसके ऊपर क्या है मैनेजमेंट हो जाता है, उसके ऊपर कंट्रोल हो जाता है। ओवरऑल जो डिसीजन होते हैं, डिसीजन जो किसके द्वारा ले जाते हैं, फॉरेनर के द्वारा ले जाते हैं, फॉरेन व्यक्ति के द्वारा ले जाते हैं। इसलिए कहते हैं कि जो host country है पूरी तरह से उसके कंट्रोल में आ जाती है। बात करो तो ये बात है कि प्रॉफिट का जो डिवाइड होना होता है, मतलब कि अब मान लो कि हमारी जो India के अंदर यूएसए ने क्या है हमारी कंट्री के अंदर क्या है पैसा लगा रखा था, और India ने क्या उस उस पैसे के उस फंड के साथ क्या उस बिजनेस के साथ क्या है ज़्यादा प्रॉफिट क्या है प्रोड्यूस कर दिया है, ज़्यादा प्रॉफिट क्या है अर्न कर लिया। तो क्या है सबसे ज़्यादा क्या है प्रॉफिट किसे होगा, किसी बाहर वाली कंपनी में जिसने क्या है पैसा लगा रखा है, तो क्योंकि जितने परसेंट उसका शेयर होगा उतने परसेंट क्या है वो प्रॉफिट भी रिसीव करेगी। पर इसमें क्या है डिसएडवांटेज यही इसलिए है कि मैन पावर कहाँ की लगी, हमारी India की लगी। टेक्नोलॉजी जिसने यूज़ करवाने की जो, जो ट्रेनिंग जो कॉस्ट की थी वो भी क्या है हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री वाले कंट्री ने दी थी। तो क्या है जितना भी खर्चा पानी होगा वो क्या है हमारी कंट्री का होगा, परंतु जो फंड की जो इन्वेस्टमेंट होने के कारण क्या है उसे ज़्यादा से ज़्यादा पैसा हमारे दूसरी कंट्री को देना पड़ेगा, जिसके कारण क्या है आउटफ्लो ऑफ द फंड का ज़्यादा होगा। आउटफ्लो ऑफ फंड मतलब कि पैसे का ज़्यादा से ज़्यादा बाहर की ओर ट्रांसफर होगा हमारे देश में आने की बजाय। अब बात करते हैं कंट्रोल के बारे में। कंट्रोल नॉर्मल सी बात है, अब मैं मैनेजमेंट के बारे में बात कर चुकी, चुकी हूँ कि मैनेजमेंट क्या है हमारा बाहर वाला ही होगा, बाहर के लोग ही करेंगे, क्योंकि जितना ज़्यादा फंड क्या है जो भी लोग इन्वेस्ट करते हैं उन्हीं का मैनेजमेंट होता है, उन्हीं का कंट्रोल होता है, उन्हीं के डिसीजन होते हैं, जिसके कारण क्या है प्रॉफिट भी उनका सबसे ज़्यादा होता है। ये थे हमारे disadvantage of a foreign direct investment के और advantage of the foreign direct investment के। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे foreign direct investment in retail, जो कि क्या है सिंगल ब्रांड के अंदर है और मल्टीपल ब्रांड के ऊपर है। Thank you for watching this video, have a nice day, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.